Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज है 29 अप्रैल और 29 अप्रैल से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हम इस वीडियो में कवर करेंगे। आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, हर एक एग्जाम में करंट अफेयर्स पूछा जाता है और करंट अफेयर्स के साथ साथ Static GK भी। तो इन्हीं दोनों को मैं आप लोगों का हर रोज सुबह साढ़े आठ बजे कवर कराता हूं। साढ़े आठ से नौ बजे के अराउंड आप लोगों को ये वीडियो हर रोज सुबह मिल जाएगा। आप इस वीडियो का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आप लोगों को प्ले स्टोर से पीडीएफ डाउनलोड, प्ले स्टोर से हमारा ऐप डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है All India Students Community, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। वहां से आप डेली का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरुआत करते हैं आज के हमारे करंट अफेयर सेशन की। पहला क्वेश्चन है, यूनिसेफ ग्लोबल वैक्सीनेशन का नेतृत्व कौन कर रहे हैं? And the correct answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा डेविड बेकम। इंग्लिश फुटबॉलर हैं डेविड बेकम और यही जो है ये यूनिसेफ ग्लोबल वैक्सीनेशन का नेतृत्व कर रहे हैं। इसके तहत क्या होगा कि वैक्सीन में विश्वास पैदा करने के लिए और दुनिया भर के जो माता पिता है उनको जागरूक करने के लिए कि अपने बच्चों को वैक्सीनेशन कराएं ताकि उनको घातक बीमारियों से बचाया जा सके। तो डेविड बेकम जो है वो यूनिसेफ के ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर भी हैं, यूनिसेफ के ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर भी हैं यूनिसेफ डेविड बेकम, और यही जो है सेवन फंड फॉर यूनिसेफ के तहत ये बाकी अभिभावकों को प्रेरित कर रहे हैं वैक्सीनेशन के लिए। अब बात यूनिसेफ की करें, यूनिसेफ इसका फुल फॉर्म क्या है? United Nation United Nations Children Fund. ये क्वेश्चन जो है सीआईएसएफ में आ चुका, सीआईएसएफ के एग्जाम में और आप लोगों का जो SSC सीएचएसएल का एग्जाम हुआ उसमें पूछा गया था। यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या है? तो यह यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड। इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क में है। और वहीं पर अगर मैं बात करता हूं कि इसकी स्थापना कब हुआ था तो 11 दिसंबर 1946, 1946 में इसका स्थापना हुआ था UNICEF, United Nation Children Fund का। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम बताइए। Name of the new chief election commissioner of India. और मैं आपको बता दूं ये सिर्फ एक क्वेश्चन नहीं है, यहां से हम चार क्वेश्चंस को कवर करेंगे और डेफिनेटली इन चारों में से एक ना एक क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को जरूर मिलेगा। तो एक बार वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। भारत के नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम क्या है? तो भारत के जो नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर बन गए हैं वो है सुशील चंद्र। कौन बन गए हैं? सुशील चंद्र। और ये 24वें नंबर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने हैं। इससे पहले सुनील अरोरा साहब थे 23वें नंबर के, अभी वो अपने पद से रिटायर हो चुके हैं और इस समय वो गोवा के गवर्नर के रूप में काम करेंगे सुनील अरोरा। सुशील चंद्र जो है ये 24वें भारत के नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर होंगे। वहीं पर अगर मैं बात करूं एनवी रमन्ना की, एनवी रमन्ना ये भारत के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं, सुप्रीम कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश एनवी रमन्ना। इनका पूरा नाम है नूथलपट्टी वेंकट रमन्ना। क्या है? नूथलपट्टी वेंकट रमन्ना। और ये भारत के 48वें नंबर के मुख्य न्यायाधीश होंगे, भारत के 48। इससे पहले 47वें नंबर के कौन थे? शरद अरविंद बोबड़े। शरद अरविंद बोबड़े जो है ये भारत के नए मुख्य न्यायाधीश थे जो 47वें नंबर के थे। तो यहां से दो चीजें मैंने आपको कवर कराई, एक तो सुनील अरोरा गोवा के अब नए मुख्य जो है राज्यपाल बन गए हैं, गवर्नर, जो पहले क्या हुआ करते थे? चीफ इलेक्शन कमिश्नर हुआ करते थे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन बन गए? सुशील चंद्र बन गए 24वें नंबर के। एनवी वेंकट रमन्ना, इन्होंने सर्व शरद अरविंद बोबड़े को रिप्लेस किया है और ये बन गए हैं भारत के नए मुख्य न्यायाधीश। अब यहां पर एक और ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, वो है अमित बनर्जी का। अब ये कौन बने हैं? भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड एक कंपनी है बीईएमएल के नाम से, भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड के नए सीएमडी बने हैं अमित बनर्जी। कौन बन गए हैं? अमित बनर्जी। मुझे पूरी उम्मीद है आप लोगों को ये सारी चीजें जो मैंने यहां पर चार इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स बताए हैं ये आपको कवर हो गए होंगे। दोस्तों यहां पर देखिए नीचे एक लाइक का बटन होगा, जिन लोगों ने अभी तक लाइक का बटन नहीं दबाया है लाइक का बटन दबा दीजिए। जैसे आप लोग हर रोज अपने लिए टारगेट बनाते होंगे कि आज मैं मैथ्स के 50 क्वेश्चन करूंगा, आज मैं हिस्ट्री के 2 चैप्टर कंप्लीट करूंगा, ऐसे ही आज हमारी इस वीडियो का टारगेट है कम से कम 100 लाइक का, और ये तभी होंगे जब हर एक आप लोगों में से देखने वाला लाइक करेगा जो हर रोज वीडियो को देखना आता है और वो चाहता है कि हर रोज वीडियो आए इसी तरीके से। तो एक बार वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइथन 5 मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया किसके द्वारा? तो अभी पाइथन 5 मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है, ये किसके द्वारा किया गया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा DRDO, defence research and development organisation द्वारा पाइथन 5 मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। और इसका जो सफल परीक्षण किया गया है वो तेजस विमान से किया गया है। भारत के द्वारा स्वनिर्मित तेजस एयरक्राफ्ट के द्वारा ही जो है पाइथन मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। ये हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, ठीक है। अगर और कहां पर हुआ अगर आपसे पूछ ले तो इसका जो सफल परीक्षण किया गया वो गोवा के अंदर किया गया। कहां पर? गोवा में। किसने किया? डीआरडीओ ने किया। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? 1958 में, 1958 में इसका स्थापना हुआ था। इसके अध्यक्ष कौन है, चेयरमैन कौन है? जी सतीश रेड्डी। जी सतीश रेड्डी जो है ये डीआरडीओ के चेयरमैन है। अगर आपसे पूछ ले कि डीआरडीओ के तहत डीआरडीओ जो है इसके रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर कौन है, तो वो है राजनाथ सिंह, जो हमारे डिफेंस डिफेंस मिनिस्टर होते हैं वही डीआरडीओ के एक तरीके से रेस्पॉन्सिबल मिनिस्टर होते हैं, जो कि इस समय कौन है? राजनाथ सिंह है। अब एक और सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि डीआरडीओ का मोटो क्या है, तो इसका जो मोटो है वो है बलस्य मूलम विज्ञानम, strength Strength origin is in science, strength origin is in science जो है ये डीआरडीओ का मोटो है। तो ये सारी जानकारी थी डीआरडीओ से संबंधित। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रैकोमा को समाप्त करने वाला दुनिया का दूसरा अफ्रीकी देश कौन सा बन गया है? तो अभी हाल ही में ट्रैको को समाप्त करने वाला दूसरा अफ्रीकी देश बन गया गाम्बिया। कौन सा बन गया? गाम्बिया। अब तुरंत मन में सवाल आया होगा, दूसरा अफ्रीकी देश गाम्बिया बना है तो पहला कौन सा है? तो पहला है घाना। अब ट्रैकोमा होता क्या है? ये एक आंखों से संबंधित बीमारी है जिसमें जो आपकी आंखों की पुतली होती है उसके नीचे घाव होने लगता है, और ये इसका कारण क्या है? स्वच्छता की कमी और पानी की कमी होना कहीं पर। तो अभी ट्रैकोमा को समाप्त करने वाला अफ्रीका का दूसरा देश बना है वो है गाम्बिया, और पहला था घाना। और घाना से आपको तुरंत याद होगा, आया होगा मुफ्त में को, आ, कोरोना के टीके पाने वाला पहला देश बना था गाम्बिया कोवैक्सीन के, ठीक है। वहीं पर अभी हाल ही में मलेरिया मुक्त कौन सा देश घोषित किया गया था? एल्वासडोर। एल्वासडोर जो है ये मलेरिया से मुक्त घोषित देश किया गया था, ठीक है। तो ये सारी जानकारी थी इससे संबंधित। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ने से पहले आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, कल मैंने आप लोगों को बताया था वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का, जो आप लोगों का वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है उसका हेडक्वार्टर कहां पर है। देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब कमेंट करके बताएंगे। ओईसीडी का हेडक्वार्टर कहां पर है कमेंट करके बताइएगा। यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहां पर है कमेंट करके बताइए। ये मैं डेली पूछ रहा हूं, यूनेस्को का पेपर में पूछा जाता है। ओईसीडी का आपसे पेपर में organisation for economic and cooperation development, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में आ सकता है, कमेंट करके बताइए, इससे पता लग जाएगा आप लोगों ने पिछले वीडियोस देखे हैं या नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया गया? When was world haemophilia day recently celebrated? और इसका जो सही जवाब होगा, हर साल 17 अप्रैल को विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया जाता है। अब ये हीमोफीलिया है क्या? दरअसल ये खून से संबंधित एक बीमारी है। जैसे किसी को कोई कट लग जाता है तो वो कट खुद को हील नहीं कर पाता है, ब्लड मतलब ब्लड क्लोटिंग से संबंधित है कि खून के थक्के जमना बंद हो जाता है, वो है वर्ल्ड हीमोफीलिया, मतलब हीमोफीलिया की एक बीमारी। और इसके प्रति जागरूक करने के लिए हर साल 17 अप्रैल को वर्ल्ड हीमोफीलिया डे सेलिब्रेट किया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिलीव इनमें से किसकी आत्मकथा है? Which of these is an autobiography of believe? तो बिलीव एक पुस्तक है जो खुद की ऑटोबायोग्राफी है, जिसको लिखा है सुरेश रैना ने। आप इमेज के अंदर देख सकते हैं, इसका पूरा नाम जो है वो है believe what life and cricket taught me, what life and cricket taught me, और इसको लिखा है सुरेश रैना ने भरत सुंदरेशन के साथ। तो याद रखिएगा, बिलीव जो है ये ऑटोबायोग्राफी है किसकी? सुरेश रैना की। यहीं पर एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताता हूं, आपसे पूछा जा सकता है वेयर अबाउट्स।
वेयर अबाउट्स इस नोवेल को किसने लिखा है? तो वेयर अबाउट्स नोवेल को लिखा है झुम्पा लाहिड़ी ने। किसने? झुम्पा लाहिड़ी। ये इंपॉर्टेंट है, बार बार झुम्पा लाहिड़ी से रिलेटेड संबंधित क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं। तो अभी इनका एक नया नोवेल आया है जिसका नाम है वेयर अबाउट्स। मैंने आपको दो और बुक के बारे में बताया था, जो बिडेन की बुक आपको याद होगी, आप मुझे कमेंट करके बताइए, क्योंकि अमेरिका के नए राष्ट्रपति बने हैं, इंपॉर्टेंट है, पेपर में आ रहा है। और दूसरा अमेरिका की भारतीय मूल की जो नई उपराष्ट्रपति बनी कमला हैरिस, इनकी नई पुस्तक का नाम क्या था, मतलब जो पेपर में पूछी गई थी अभी हाल ही में, वो मैं बता देता हूं, super heroes are everywhere, super heroes are everywhere. और दूसरी पुस्तक का नाम था the truths we hold, the truths we hold. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार भारत सैन्य खर्च पर 2020 में किस नंबर पर रहा? तो अभी हाल ही में सिपरी ने, सिपरी, अब सिपरी का फुल फॉर्म क्या है? स्टॉकहोम, स्टॉकहोम इंडेक्स, और ये peace research institute, Stockholm international peace research institute, sorry Stockholm international peace research institute. तो सिपरी की एक रिपोर्ट आई और इसने 2020 के बारे में बताया है कि 2020 में किस देश ने कितना खर्च किया है। इसमें भारत की जो रैंकिंग रही वो रही थर्ड। भारत जो है अपनी सेना पर खर्च करने के मामले में तीसरे नंबर पर रहा है। वहीं अगर मैं बात करूं अमेरिका, अमेरिका तो अपने बजट का टोटल उनतालीस परसेंट अपनी सेना पर खर्च करता है। पहले नंबर पर अमेरिका है, दूसरे नंबर पर चाइना है जो अपने बजट का तेरह परसेंट खर्च करता है, और तीसरे नंबर पर हमारा देश भारत है जो अपने बजट का सिर्फ 3.7% खर्च करता है। तो आप डिफरेंस देख सकते हैं, अमेरिका उनतालीस परसेंट, चाइना तेरह परसेंट और भारत सिर्फ अपने बजट का 3.7% जो है खर्च करता है। और इसी के साथ भारत जो है वर्ल्ड में तीसरे नंबर पर है अपनी सेना पर खर्च करने में। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन जरूर दबाइएगा जिससे कि मैं जब भी कोई नेक्स्ट वीडियो डालूं आपको तुरंत अपडेट्स मिलते रहें। अब पीडीएफ के लिए डेली तुरंत पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर से All India Students Community को डाउनलोड करें और वहां से डेली के पीडीएफ आप देख सकते हैं। ऐप पर आप वीडियोस भी देख सकते हैं। इंस्टाग्राम पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। नीचे मैंने आप लोगों के लिए मैथ्स का एक नया चैनल बनाया था, उस मैथ्स के चैनल को आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ताकि मैथ्स की क्लासेस आपकी वहां पर हो सके। दूसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आज आप लोगों के लिए एक फ्री क्लास, पूरा चैप्टर कंप्लीट कराया जाएगा। इस चैप्टर का नाम होगा एवरेज। बेहतरीन चैप्टर, हर एक कोई भी पेपर उठा लो, दो सवाल पक्के, लगभग चार नंबर के दो दो सवाल आप लोगों के पक्के हैं, होते हैं इस चैप्टर से। तो एवरेज टॉपिक को कंप्लीट कराऊंगा कि देखते ही आंसर ट्रिक्स के साथ। ऐप पर एक बजे आप लोगों का लाइव क्लास होगा, तैयार रहिएगा। देखते हैं कितने लोग मिलते हैं वहां पर।
तो जल्दी से All India Students Community app को डाउनलोड करें और पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए भी आपको ऐप तो डाउनलोड करना ही पड़ेगा। चलो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और हर रोज आठ या नौ बजे चेक करिएगा, करंट अफेयर्स अवेलेबल रहेंगे आप लोगों के लिए। थैंक यू, जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all, bye bye. ध्यान रखिए, खुश रहिए और वीडियो लगा कैसा कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you.